नमस्ते दोस्तों, Kavita Kitchen Recipes में आप सभी का स्वागत है। आज हम बिना मावा बिना चाशनी के बहुत ही स्वादिष्ट दानेदार सूजी के मोदक बनाएंगे। मोदक गणपति बप्पा को सबसे प्रिय होते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। तो चलिए देर ना करते हुए गणेश उत्सव स्पेशल रवा मोदक बनाना शुरू करते हैं। तो ये बढ़िया से मोदक बनाने के लिए सबसे पहले गैस ऑन करके एक पैन गरम करेंगे और इसमें लगभग एक तिहाई कप घी डालेंगे। जैसे घी यहाँ पर मेल्ट हो जाएगा हम इसमें एक कप सूजी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप इसे थोड़ा सा मिक्सी में पीस लीजिए। मिक्स करेंगे सभी सूजी को घी के साथ अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सभी सूजी को हमें घी के साथ अच्छे से मिक्स करना है। और इसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे सूजी को हम लगभग चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे, यानी कि जब तक सूजी का कलर यहाँ पर हल्का सा चेंज ना हो तब तक हम इसे भूनेंगे। वैसे तो गणपति बप्पा प्रसाद के लिए अलग-अलग तरीके से मोदक बनाया जाता है, लेकिन आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से सूजी के स्वादिष्ट मोदक बनाकर दिखाऊंगी। चार से पाँच मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं सूजी यहाँ पर अच्छे से भून चुकी है। सूजी में से फ्लेवर भी अच्छा आ रहा है, इसका मतलब सूजी यहाँ पर परफेक्ट भुन चुकी है। अब हम इसमें आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा डालेंगे। आप चाहे तो सूखा या ताज़ा नारियल भी इसमें कद्दूकस करके डाल सकते हैं। सूखा नारियल डालने से मोदक जो है काफ़ी अच्छे से टेस्टी बनते हैं, इसीलिए नारियल को ज़रूर डालें। अब हम मीडियम फ्लेम पे नारियल को भी लगभग दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे ताकि नारियल का कच्चापन भी यहाँ पर चला जाए। दो से तीन मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं नारियल और सूजी दोनों यहाँ पर अच्छे से भून चुके हैं। सूजी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से खिली खिली हो चुकी है। बस ऐसे ही सूजी हमें मोदक बनाने के लिए चाहिए। इसके बाद हम इसमें लगभग आधा कप मिल्क पाउडर डालेंगे। एक कप सूजी के लिए मैंने यहाँ पर आधे कप मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किया है। मिला देंगे सभी मिल्क पाउडर को सूजी के साथ अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से लगातार चलाते हुए सूजी के साथ हम मिल्क पाउडर को अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें एक कप कंडेंस मिल्क डालेंगे। आप चाहे तो कंडेंस मिल्क की जगह में दूध या दूध की मलाई भी डाल सकते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर और कंडेंस मिल्क डालने से इसमें एकदम मावा जैसा टेस्ट आता है। कंडेंस मिल्क मार्केट में आसानी से मिल जाता है। आप चाहे तो इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। कंडेंस मिल्क घर में कैसे बनाते हैं इसकी रेसिपी भी मैं आप लोगों के साथ जल्दी ही शेयर करूंगी। मिला देंगे सभी सूजी को कंडेंस मिल्क के साथ अच्छे से। और इसके बाद मीडियम फ्लेम पे सूजी को हम लगभग तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे, यानी कि जब तक ये मिश्रण जो है डो फॉर्म में ना आए तब तक हम इसे पकाएंगे।
ध्यान रखें, इस मोदक को बनाते समय मैंने चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, क्योंकि हमने यहाँ पर कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया है और कंडेंस मिल्क काफ़ी मात्रा में मीठा होता है, इसीलिए हमें इसमें अलग से चीनी वगैरह डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तीन से चार मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं सूजी का मिश्रण जो है काफ़ी अच्छे से डो फॉर्म में आ चुका है। सूजी यहाँ पर अच्छे से फूल गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एक चौथाई चम्मच इलायची और जायफल का पाउडर डालेंगे। साथ ही इस मोदक में बढ़िया सा कलर आने के लिए मैंने यहाँ पर एक चम्मच पानी में थोड़ा सा येलो फूड कलर मिलाकर डाला है। आप चाहे तो फूड कलर की जगह में केसर वाला दूध भी यहाँ पर डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे इस मिश्रण को एक बार अच्छे से और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कलर जो है इस मिश्रण में आ चुका है और ये सूजी का मिश्रण जो है अच्छे से डो फॉर्म में आ चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और कढ़ाई को ढककर 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि सूजी जो है काफ़ी अच्छे से फूल जाए। जैसे ही सूजी यहाँ पर अच्छे से फूल जाएँगे, हम सूजी को एक प्लेट में निकालेंगे और इसे हल्का सा ठंडा करेंगे। चार से पाँच मिनट के लगभग हो चुके हैं। सूजी यहाँ पर हल्की सी ठंडी हो चुकी है। तो अब हम सूजी को इस तरह से मैश करते हुए इकट्ठा करेंगे ताकि ये मिश्रण जो है हल्का सा चिकना हो जाए। इसके बाद हम मोदक बनाना शुरू करेंगे। दो मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं सूजी को हमने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम चलते हैं मोदक बनाने के प्रोसेस में। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मोदक मोल्ड लिया है। अब हम इसमें हल्का हल्का घी लगाकर ग्रीस करेंगे ताकि सूजी का मिश्रण जो है इस मोल्ड में बिल्कुल भी चिपके ना। इस तरह के मोल्ड बाज़ार में आसानी से मिल जाते हैं। आप चाहे तो इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। अब हम इस सांचे में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता डालेंगे। आप पिस्ता की जगह में थोड़ा सा बादाम या काजू भी बारीक कट करके डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें सूजी का मिश्रण डालेंगे। तो इस तरह सांचे के दोनों साइड में उंगली से प्रेस करते हुए हमें मिश्रण को डालना है। मात्र 10 मिनट में बिना मावा बिना चाशनी के बहुत ही बढ़िया ये मोदक जो है बनके तैयार हो जाते हैं। तो देखिए इस तरह से सांचे के दोनों साइड में मैंने मिश्रण को अच्छे से भर के तैयार कर लिया है। अब हम इस मोल्ड को बंद करेंगे और जो बचा हुआ सूजी का मिश्रण है हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने मोल्ड को बंद कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अच्छे से इसे प्रेस करेंगे। इस तरह मोदक मोल्ड को प्रेस करने से मोदक का शेप जो है काफ़ी अच्छे से आता है। इसके बाद हम धीरे से इस मोल्ड को खोलेंगे और मोदक को निकाल लेंगे। तो देखिए बहुत ही बढ़िया मोदक जो है यहाँ पर बनके तैयार हो चुका है। इसे प्लेट में रखेंगे और सेम प्रोसेस से बाकी के सभी मोदक को इस तरह से बनाकर तैयार करेंगे। तो लीजिए बहुत ही सॉफ्ट टेस्टी दानेदार रवा मोदक गणपति बप्पा प्रसाद के लिए रेडी है। बहुत ही कम समय में बिना मावा बिना चाशनी के मावा से भी बढ़िया ये वाले मोदक जो है बनके तैयार हो जाते हैं। तो इस गणेश उत्सव में इस तरीके से रवा मोदक घर पर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। यदि आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।